हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे सुंदर से flowering plant amaryllis lily plant के बारे में कि इसकी केयर आप लोग कैसे कर सकते हो अगर आपने अपने गार्डन में लगाया हुआ है, और अगर नहीं भी लगाया है अभी तक आपने तो आप इस समय अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कर लीजिए, क्योंकि amaryllis Lily plant की फ्लावरिंग का टाइम जो है आने वाला है। क्योंकि इसकी जो फ्लावरिंग का टाइम होता है वह फरवरी से लेकर मार्च के बीच में यह फ्लावरिंग करता है। जब सर्दियाँ हल्के हल्की ख़त्म होने वाली होती हैं तब इस प्लांट में जो है फ्लावरिंग शुरू होती है। तो ज़रूर अपने गार्डन में इस प्लांट को ऐड करिए। बात करते हैं इस जो फ्लावरिंग प्लांट की केयर अपने गार्डन में हम कैसे कर सकते हैं। तो आपको बता दूँ कि यह प्लांट जो होता है यह बल्ब के माध्यम से जो है ग्रो किया जाता है, और या फिर आप नर्सरी से लाकर भी इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। इसमें आपको बहुत सारे कलर्स वैरायटी जो है मिल जाएंगे। इसमें आपको वाइट शेड में मिल जाएगा कलर, और रेड भी कॉमन होता है। तो आपको कोई भी कलर पसंद आए आप ज़रूर ऐड करिए अपने गार्डन में इस प्लांट को। और बल्ब अगर आपको ऑनलाइन परचेज़ करना है तो आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं, आसानी से जो है आपको मिल जाएंगे। और इसके जो बल्ब आप लेंगे तो आप देखकर जो है, अगर आप नर्सरी से परचेज़ करते हो इसके बल्ब तो आप देखकर परचेज़ करिए, क्योंकि इसके जो बल्ब होते हैं थोड़े से बड़े साइज़ के अगर आप लेंगे तो जल्दी ही इनमें जो फ्लावरिंग होती है वह स्टार्ट होने लगती है। इस तरह से स्टिक में जो है इसके फ्लावर्स जो हैं खिलते हैं। तो एक बल्ब में जो है अगर आपका मैच्योर बल्ब है, अच्छा है, तो उसमें एक स्टिक जो है, एक से दो स्टिक जो है इस तरह से निकल कर आती हैं और बड़े बड़े ही सुंदर इसके फूल लगते हैं, आप देख पा रहे हैं। तो यह मेरे पिछले सीज़न की जो है यह क्लिप रखी हुई थी, वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इस समय जो है इस प्लांट की growing पीरियड का टाइम होता है, तो इस समय जो है हमें अपने प्लांट में जो है खाद वगैरह देनी होती है। तो आप इसमें जो है सरसों खली का फर्टिलाइज़र अपने प्लांट में दे सकते हो, या फिर डीएपी का यूज़ अपने प्लांट में जो है गुड़ाई करने के बाद कर सकते हैं। तो ज़रूर इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड करिए और इस प्लांट को ऐसी जगह पर रखिए जहाँ पर इसको पूरे दिन की धूप जो है मिलती रहे। तो अच्छी धूप इस प्लांट को बहुत ही पसंद होती है और इसके जो फूल खिल जाएं तब आप थोड़ा शेड में इसको रख सकते हैं। तो इसके जो प्लांट होते हैं बल्ब से ग्रो होते हैं, तो उसमें वाटरिंग भी ध्यान से करनी होती है, ज़्यादा बार बार इसमें वाटरिंग मत करिए। और जब इसका ऑफ सीज़न होता है, ऐसे कि या फ्लावरिंग का टाइम इसका फरवरी से मार्च तक होता है, तो आप इसकी प्रूनिंग भी कर सकते हो उस बीच। अगर जब जब यह डॉर्मेंसी में होता है तो आप जो है इस तरह से अपने प्लांट की केयर करिए। अगर नहीं लगाया है अपने गार्डन में, ज़रूर लगाइए अपने गार्डन में। और मैंने प्लास्टिक के प्लांटर में लगा रखा है इसको, और इसके बल्ब जो हैं मल्टीपल भी होते रहते हैं। तो मैं इसका एक प्लांट लेकर आई थी, उससे जो है इसके दो प्लांट जो है तैयार हो गए हैं। तो यह मल्टीपल भी होते रहते हैं इसके बल्ब अगर मैच्योर होते हैं तो। तो इस तरह से आप केयर करिए और ज़रूर ऐड करिए इस प्लांट को। बड़े ही सुंदर जो हैं इसके फूल लगते हैं, बिग साइज़ के इस तरह से स्टिक में इसके फूल निकलते हैं। और जब फूल खिल जाते हैं, से जब मुरझा जाते हैं, तो आप इनको जो है प्रून कर सकते हैं। Thank you friends, happy gardening.